देखेंगे अप्लाइड मैकेनिक्स के सेकेंड चैप्टर का question number seven. Question Lami प्रमेय पे बेस है, हम लोग इसे सॉल्व कर रहे हैं क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो आइए देखते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया है, एक पतंग जिसका भार W है हवा में उड़ रही है, इसकी डोर ऊर्ध्वाधर से थीटा के कोण पर है और हवा का परिणामी दाब ऊर्ध्वाधर से फाई कोण बनाता है। यदि theta is equal to forty five degree और phi is equal to thirty degree हो तो डोरी में तनाव, पतंग पर हवा का दाब ज्ञात कीजिए। ये रहा हमारा क्वेश्चन। और क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर एक फिगर भी बनाया गया है। देखिए यहाँ पर एक पॉइंट ले लिया गया है। ठीक है, पतंग कैसे उड़ती है? पतंग उड़ती है इस तरीके से। ठीक है, अरे पतंग का भार कहाँ होगा? पतंग का जो भार होगा नीचे की तरफ काम करेगा। मान लेते हैं सेंटर पॉइंट है तो यहाँ से भार नीचे की तरफ काम कर रहा है। और पतंग पर जो दबाव बल लगेगा वो किधर लगेगा? ऊपर की तरफ, पी इधर है। ठीक है, और जो डोरी में तनाव, जो आप डोरी हाथ में पकड़ रहे हैं उसमें क्या लगेगा? उसमें लगेगा तनाव टी लगेगा। ठीक है, तो इस तरीके से हम देख रहे हैं इसमें तीन बल लग रहे हैं, पी, टी और डब्ल्यू। ठीक है, जो एंगल दिया गया है यहाँ पर दिया गया है 45 डिग्री, और ये अगर इसे वर्टिकली बढ़ा दिया जाए, क्योंकि हम जानते हैं भार जो लगता है वर्टिकली नीचे की तरफ लगता है, तो यहाँ पे जो एंगल बन रहा है वो कितना बन रहा है? वो 30 डिग्री बन रहा है, 30 डिग्री का कोण बना रहा है। ठीक है, लामी प्रमेय से सॉल्व करने के लिए हमें क्या होना चाहिए? हमें तीनों बल पता होना चाहिए और हमें एंगल पता होना चाहिए। ठीक है, तो हमें क्या पता है यहाँ पे तीनों बल पता चल गया है और एंगल हम लोग निकाल लेंगे। ठीक है, क्योंकि W का मान उसका भार पता नहीं है तो इसका आंसर जो है W के फॉर्म में ही आएगा। ठीक है, अब देखिए अगर हम P को बल लेते हैं, जैसे कि हम लोग जानते हैं कि जो लॉमिस थ्योरी में होता है वो क्या, क्या फार्मूला होता है? P by sine alpha equal to Q by sine beta equal to R by sine gamma. ये फार्मूला हम लोग यूज करते हैं लॉमिस थ्योरम में। ठीक है, इसी पे बेस हम लोग सॉल्व करेंगे। अगर P हम लोग लेंगे तो बाकी दो बलों के बीच का हमको एंगल लेना होगा। ठीक है, तो P और बाकी दो बलों के बीच का एंगल कितना है? 45। तो हम यहाँ लिख सकते हैं P by sine 45 degree equal to, इसके बाद अगर हम T लेते हैं तो T by दोनों बलों के बीच का एंगल, अब इसके बीच का एंगल हमको निकालना है। हम जानते हैं कि एक रेखा पर 180 डिग्री का कोण बनता है, उसमें से 30 माइनस कर देंगे तो क्या हो जाएगा? 180 माइनस 30 डिग्री हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ लिख सकते हैं साइन 180 डिग्री माइनस 30 डिग्री, ठीक है, इक्वल टू, अब क्या लेंगे W, W by, एक सेकंड एक सेकंड, यहाँ पे कुछ थोड़ा सा इरेज करते हैं। ठीक है, हम्म इसको थोड़ा सा यहाँ से ज़्यादा बनाते हैं। ठीक, अब क्या लेंगे हम लोग? डब्लू तो डब्लू बाई बाकी दो बलों के बीच का कोण मतलब कि पी और क्यू के बीच का कोण। तो हम देखेंगे पी और क्यू के बीच का कोण कितना है? पी और क्यू के बीच का कोण, ठीक है? तो ये 180 लग रहा है, लेकिन 180 है नहीं, क्योंकि यहाँ पर जब देखेंगे तो 180 होने के लिए यहाँ से यहाँ तक का कोण होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। तो हम लोग क्या करें, कैसे निकालेंगे इसको? देखिए 180 होने के लिए क्या होना चाहिए था यहाँ पे? यहाँ से यहाँ तक के लिए सीधा होना चाहिए था। देखिए इसका एंगल कैसे निकलेगा डब्लू के लिए? डब्लू के लिए हम लोग क्या करेंगे, 180 माइनस पैंतालीस डिग्री, ठीक है, 180 माइनस पैंतालीस डिग्री कर लेंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये सीधी रेखा है, इसमें यहाँ से लेना है, ठीक है। तो हम लोग एक सौ अस्सी माइनस पैंतालीस करेंगे तो हमारा एंगल निकलेगा, इसके बीच का एंगल निकलेगा, ठीक है। और उसके बाद क्या करेंगे, तीस जोड़ लेंगे, प्लस इसी में तीस जोड़ लेंगे तो ये हमारा हो जाएगा, ठीक है। देखिए फिर से देख लीजिए, यहाँ पर समझ लीजिए एक बार, समझना जरूरी है। देखिए यहाँ से यहाँ तक जो एंगल बनेगा वो बनेगा 180 का, तो उसमें 45 घटा देते हैं तो ये कम हो जाएगा। तो हमने लिखा है एक सौ अस्सी माइनस पैंतालीस, अब प्लस तीस कर लेते हैं तो हमारा पूरा यहाँ से यहाँ तक का एंगल निकल आएगा, तो हमने प्लस तीस कर लिया। तो इसको लिख सकते हैं साइन, बड़ा ब्रैकेट यूज करेंगे, फिर छोटा ब्रैकेट, छोटा ब्रैकेट लिखेंगे एक सौ अस्सी माइनस फोर्टी फाइव, छोटा ब्रैकेट क्लोज, फिर प्लस में थर्टी प्लस थर्टी, फिर बड़ा ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। तो ये हो गया हमारा फार्मूले पर ये रख दिया गया। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं P को, P sine forty को साइन फोर्टी लिख लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे 180 के साथ है तो क्या हो जाएगा, साइन का साइन ही रहेगा, साइन थर्टी डिग्री लिखा जाएगा। क्या लिखा जाएगा, sine thirty degree is equal to W by W by क्या आ जाएगा, देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा फोर्टी फाइव, इन दोनों को इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा साइन फिफ्टीन डिग्री, ठीक है, साइन फिफ्टीन डिग्री ये हम लोगों ने पढ़ रखा है क्लास टेंथ में ही, ठीक है, किस तरीके से सॉल्व किया जाता है। अगर इसको सॉल्व करने में कोई प्रॉब्लम हो, देखिए क्या क्या केस है, देखिए कॉस नाइन्टी प्लस थीटा का केस देख लीजिए, कॉस एट्टी प्लस थीटा का देख लीजिए, साइन का जरूर देख लीजिए, साइन का यूज होगा, साइन 90 प्लस थीटा और साइन 180 प्लस थीटा का और साइन 180 माइनस थीटा का, ठीक है, और साइन 90 प्लस थीटा का, ये सारा का सारा केस आपको ट्रिग्नोमेट्री से पता होना चाहिए। अगर नहीं पता है तो कैलकुलेटर का यूज़ करिए तो आपको ये सोल्यूशन इसका मिल जाएगा। अब देखिए, अब हम लोग को एक एक का सोल्यूशन निकालना है, तो हम लोग क्या करेंगे, पहले पी के इक्वल इसको ले लेंगे डब्ल्यू के साथ और फिर टी के इक्वल इसको डब्ल्यू के साथ कर लेंगे, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, पी के इक्वल कर लेते हैं। नेक्स्ट पेज पे देखिए, अब हम लिख सकते हैं पी के इक्वल जब करेंगे तो हम लिख सकते हैं, देखिए पी के इक्वल जब हम इसको लिखेंगे तो ये साइन फोर्टी फाइव डब्ल्यू के बगल में आके लिखा जाएगा, ठीक है, इस तरीके से। पी इक्वल टू लिख सकते हैं W sine forty five degree by sine fifteen degree equal to लिख सकते हैं डब्ल्यू इंटू इसकी वैल्यू आएगी zero point seven zero seven one, ठीक है। उसके बाद से नीचे लिखेंगे क्या, इसको सॉल्व करेंगे तो zero point two five eight eight. ये सब करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। आप दोनों को सीधे कैलकुलेटर में रख देंगे इस तरीके के sine forty five by sine fifteen, तो सीधे वैल्यू निकल के आएगी। जो वैल्यू निकल के आएगी उसको मल्टीपल डब्ल्यू के मल्टीपल में लिख देना one point sorry two point seven three, ठीक है। इसको लिख सकते हैं two point seven three W, ठीक है। इसको लिखेंगे इस तरीके से P is equal to two point seven three W, W के फॉर्म में ये इसका पी का वैल्यू आ गया। इसी प्रकार से टी का भी कर लेंगे, ठीक है। टी के लिए क्या लिखेंगे, W sine thirty degree by sine fifteen degree, और सीधे इसका आंसर क्या आ जाएगा, one point nine three W, यानी T is equal to one point nine three W, ये टी का आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन इजी है, आपको कैलकुलेटर भी यूज करना है तो आप इसे इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number eight. Question number eight में क्या पूछा गया है ये लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट में पूछा गया है, देखिए एक इमेज दिया गया है जो कि देखने में थोड़ा सा टफ लग रहा है, लेकिन इसको हम स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करेंगे तो एक क्वेश्चन हो जाएगा। इमेज को देख के घबराने की आवश्यकता नहीं है कि क्वेश्चन हमसे नहीं होगा, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बस क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, ठीक है। जबकि बड़ा क्वेश्चन, जबकि बड़ा इमेज होता है तो क्वेश्चन और ही इजी होता है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया है, क्वेश्चन में कहा गया एक डोरी A B C D E चित्र के अनुसार लगी है, ठीक है। इसके बिंदु बी पर भार डब्ल्यू वन, ठीक है, बिंदु बी पर जो है भार डब्ल्यू वन और सी पर डब्ल्यू टू लटका है, ठीक है, सी पे डब्ल्यू टू लटका है।
डी पर एक चिकनी घिरनी से होकर डोरी सी ई तक जाती है, ठीक है? डोरी सी ई तक जाती है, ठीक है? सी और ई पर जाती है, ऐसे सी से होकर के ई तक जाती है, ठीक है? तथा ई पर भार एक हज़ार न्यूटन का लगा है, जब ई पर जो भार लगा है वो एक हज़ार न्यूटन का लगा है, ठीक है? डोरी के भागों ए बी बी सी और सी डी तथा डी ई में तनाव बल ज्ञात करिए तो डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू का मान ज्ञात कीजिए और एंगल दिया है ए बी सी एक सौ पचास डिग्री और बी सी डी एक सौ बीस डिग्री दिया गया है। देखिए, अब क्वेश्चन पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, हम लोग इमेज को देख के ही इसको सॉल्व कर लेंगे। देखिए, क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि कोई भार है जो कि लटकाया गया है यहाँ से, ठीक है, जो कि है एक हज़ार न्यूटन का, और दूसरा डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू है, ठीक है, बाकी तनाव ज्ञात करना है। जैसे कि यहाँ से बात करें घिरनी से होकर लटकाया गया है, ठीक है, तो यहाँ पर इस वाले जो डोरी में जो तनाव लग रहा है वो टी थ्री है, ठीक है, और यहाँ पर जो तनाव लगा टी टू है, और यही तनाव यहाँ पर भी होगा टी टू, क्योंकि डोरी क्या है, एक ही है। उसके बाद से यहाँ से यहाँ तक जो तनाव लग रहा है वो टी वन लग रहा है, और यहाँ पर डब्ल्यू वन काम कर रहा है, यहाँ पर डब्ल्यू टू काम कर रहा है, ठीक डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू काम कर रहा है। अब इस चीज़ को हमें सॉल्व करना है। सॉल्व करने के लिए हम करेंगे क्या, इस चीज़ को दो भागों में डिवाइड कर लेंगे, ठीक है। और सबसे पहले हम इस वाले पार्ट को सॉल्व करेंगे, क्यों? क्योंकि हमें यहाँ पे एक चीज़ मालूम है, वो क्या है, एक हज़ार न्यूटन, ठीक है। तो अगर हमें एक चीज़ मालूम है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ से कुछ वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे सी से डी से होते हुए जो ये भार लटका है ई पे, इसमें जो एक हज़ार एक हज़ार न्यूटन जो बल लग रहा है वो टी थ्री तनाव ही होगा, ठीक है, क्योंकि ये इतना भार किस पे लगेगा, इस वाले डोरी में लगेगा, यानी कि टी थ्री का वैल्यू कितना हो जाएगा, एक हज़ार न्यूटन हो जाएगा सीधे सीधे, ठीक है, क्योंकि एक हज़ार न्यूटन किस डोरी पर लटका हुआ है, तो इसी डोरी पर लटका हुआ है जो कि टी थ्री है, तो ये डोरी में तनाव कितना हो जाएगा, एक हज़ार न्यूटन हो जाएगा, ठीक है। अब इतने पोर्शन को हम लोग बाहर बना लेते हैं समझने के लिए। तो यहाँ पॉइंट सी है, पॉइंट सी से इधर की तरफ बल लग रहा है, क्या लग रहा है, टी थ्री लग रहा है, ठीक है। एक नीचे की तरफ बल लग रहा है जो कि क्या है, डब्ल्यू टू है, ठीक है, और इस डायरेक्शन में एक बल लग रहा है, क्या है ये, टी टू है, ठीक है। तो टी थ्री हम लोग जान गए कि एक हज़ार न्यूटन है, डब्ल्यू टू और टी टू हमको नहीं पता है, ठीक है, लेकिन इतना पता है कि यहाँ पर जो एंगल है वो 90 डिग्री है, ठीक है, और यहाँ पर जो एंगल है वो कितना है, 120 डिग्री है, ठीक है।
तो यहाँ पे हम लोग क्या, इसका एंगल हम निकाल सकते हैं, कितना होगा वो, क्योंकि हम लोग जानते हैं एक सर्किल पर कितना डिग्री कोण बनता है 360 का बनता है। 360 में 120 तो मालूम चल गया हमको 90 भी मालूम चल गया, ठीक है? दोनों को घटाएँगे, ठीक है? तो कितना बचेगा यहाँ पे? पहले इन दोनों को ऐड कर लीजिए, ठीक है? तो हो जाएगा 210 ठीक है? 360 में से माइनस करेंगे ज़ीरो फाइव वन, एक सौ पचास डिग्री यहाँ पे आपका आ जाएगा इसकी वैल्यू। तो यहाँ की मदद से हम क्या कर सकते हैं, अब हम यहाँ पे लामिस थ्योरम को अप्लाई करके हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो T2 और W2 का वैल्यू हम यहाँ से निकाल सकते हैं। तो यही काम हम लोग करेंगे, ठीक है। तो एक सेकंड, यहाँ से कुछ इरेज कर लेते हैं। देखिए यहीं पर किनारे थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। यहाँ आप क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग वैल्यू लेते हैं टी थ्री का, टी थ्री बाद में क्योंकि हमको पता है, ठीक है। टी टू लेते हैं, टी टू जब लेंगे देखिए तो टी टू के टी टू ये हो गया, बाकी दो बल टी थ्री और डब्ल्यू टू दोनों के बीच का एंगल कितना है 150। तो यहाँ लिखेंगे साइन 150 डिग्री इक्वल टू, अब लेते हैं डब्ल्यू टू, ठीक है। डब्ल्यू टू के अलावा जो बल है उनके बीच का एंगल 120 डिग्री, तो यहाँ लिखेंगे साइन 120 डिग्री इक्वल टू, ठीक है। और यहाँ पे कितना है टी थ्री, टी थ्री बाकी दोनों बल का एंगल साइन 90 डिग्री, ठीक है। अब इसको हम क्या कर सकते हैं, टी टू के इक्वल कर सकते हैं। इसको टी टू के इक्वल करेंगे, लिखेंगे T two equal to T three, और ये साइन कहाँ चलेगा, उसके बगल में मल्टीप्लाई जाएगा साइन 150 बटे साइन 90 डिग्री, ठीक है। साइन 90 डिग्री का वन होता है, तो चाहे तो ना भी लिखें काम चल जाएगा। तो डायरेक्टली क्या हो जाएगा, इसको इसका वैल्यू वन लिख लेंगे, और टी थ्री की वैल्यू कितना एक हज़ार, तो हो जाएगा एक हज़ार गुणे साइन एक सौ पचास, ठीक है। साइन एक सौ पचास की वैल्यू जब हम निकालेंगे तो वन बाई टू आएगा, ठीक है। तो हम डायरेक्टली वन बाई टू आएगा तो कितना हो जाएगा ये पाँच सौ हो जाएगा, ठीक है, पाँच सौ न्यूटन। तो यानी टी टू की जो वैल्यू आ रही है कितनी आ रही है, फाइव हंड्रेड न्यूटन हो जाएगा, फाइव हंड्रेड न्यूटन। इस चीज़ को आप कैलकुलेटर में रख के सॉल्व कर लेंगे तो इतना ही आएगा। तो यहाँ से क्या निकल गया, टी टू की वैल्यू निकल करके आ गई फाइव हंड्रेड न्यूटन। अब क्या रह गया, डब्ल्यू टू। डब्ल्यू टू किस तरीके से निकालेंगे, देखिए डब्ल्यू टू निकालने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर हम डायरेक्ट एक हज़ार लिख लेते हैं टी थ्री जहाँ पे, और यहाँ पे इसके नीचे क्या था? साइन वन ट्वेंटी तो यहाँ लिखेंगे sine one twenty degree by sine ninety degree, और नाइन्टी डिग्री कोई वन है, ठीक है? तो यहाँ पे डायरेक्ट जब हम यूज़ करेंगे sine sorry one thousand into sine one twenty, इसको जब सॉल्व करेंगे कैलकुलेटर से आएगा eight point six six point zero two five newton. ये क्या आ जाएगा? डब्लू टू आ जाएगा, ठीक है? इस प्रकार से हम लोगों ने टी वन और T two T one sorry T T three हमको पता था और टी टू भी निकाल लिया और डब्ल्यू टू भी निकाल लिया। तो हम लोगों ने देखा है कि टी टू की वैल्यू कितने आई थी? फाइव हंड्रेड न्यूटन आया था, ठीक है? तो अब इसकी बात करते हैं। आधे पार्ट को हम लोगों ने सॉल्व कर लिया, ठीक है? तो यहाँ पर जो टी टू है इसकी वैल्यू हमको मालूम चल गई और टी वन और डब्ल्यू वन निकालना है अब, ठीक है? तो यहाँ इसको इस फिगर को देखा जाए इस तरीके से तो यहाँ पर लग रहा है यहाँ पर टी टू इस वाले पार्ट को सॉल्व करने के लिए नीचे बल लग रहा है डब्ल्यू वन और इधर जो बल लग रहा है वो क्या लग रहा है? टी वन, ठीक है? तो यहाँ पर हम वैल्यू निकालेंगे टी वन और डब्ल्यू वन का, क्योंकि टी टू तो मालूम तो गया फाइव हंड्रेड न्यूटन है, इक्वल टू लिख लेते हैं फाइव हंड्रेड न्यूटन, ठीक है? अब एंगल देखिए, यहाँ के यहाँ तो एंगल कितना है? नाइन्टी डिग्री, और यहाँ कितना है? एक सौ पचास, तो यहाँ कितना होगा? एक सौ बीस होगा। अब वही फार्मूला यहाँ लगाएँगे, यहाँ लिखेंगे T one by sine ninety degree, ठीक है, equal to W one by इसके अपोजिट क्या है? साइन एक सौ पचास डिग्री, ठीक है, इक्वल टू टी टू लिखें या फिर पाँच सौ न्यूटन लिखें, दोनों बात बराबर तो पाँच सौ न्यूटन लिखते हैं। जैसे इसके अपोजिट कितना है? साइन एक सौ बीस, साइन एक सौ बीस डिग्री, ठीक है। तो पहले टी वन का मान निकालते हैं, ठीक है। तो टी वन का डायरेक्टली नीचे वन है, साइन नाइन्टी, साइन नाइन्टी का मान वन है, तो वहाँ छोड़ देते हैं, सीधे लिखते हैं क्या five hundred by sine one twenty degree, ठीक है। तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी सॉल्व करने पे? आएगी five seven seven point point three five newton, ठीक है। ये वैल्यू किसकी आ गई? टी वन की वैल्यू ये आ गई। और उसके बाद से डब्ल्यू टू निकालेंगे तो क्या आएगा? आएगा पाँच सौ न्यू पाँच सौ न्यूटन, और ये जो है साइन एक सौ पचास का इधर मल्टीप्लाई जाएगा, साइन एक सौ पचास डिग्री बाई साइन एक सौ बीस डिग्री। इसको जब सॉल्व करेंगे कैलकुलेटर की मदद से तो आएगा two eighty eight point six seven न्यूटन, ठीक है? तो ये वैल्यू हो गया डब्लू वन का, सॉरी ये डब्लू वन है, डब्लू वन का वैल्यू हो जाएगा। तो इस प्रकार हम लोगों ने देखा कि क्वेश्चन तो सॉल्व हो गया, थोड़ा सा टाइम आपको एक्स्ट्रा लग सकता है, ठीक है, क्योंकि एक ही का एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए दो बार फार्मूले को यूज करना पड़ रहा है, ठीक है। क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियर होने पर आप क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। कोई दिक्कत आती है तो कमेंट करके पूछिए। हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number nine. Question number nine में क्या कहा गया है? क्वेश्चन में कहा गया चित्र में प्रदर्शित जिब क्रेन की जिब तथा टाई में बलों को ज्ञात करो। यह आपका एक प्रैक्टिकल भी है, ठीक है। एक्सपेरिमेंट जब आप लोग करेंगे कॉलेज में तो उसमें एक एक्सपेरिमेंट भी है, ठीक है, जिब एंड टाई में बलों को ज्ञात करना, ठीक है। तो यहाँ जैसे कि हम देख रहे हैं जिब क्रेन को, ठीक है, तो ये कुछ इस तरीके से होता है, इसे एंगल पर फिट किया जाता है जिब को और यहाँ पे वेट लगाया जाता है, यहाँ पे जंजीर लगा होता है, ठीक है। जब आप एक्सपेरिमेंट करेंगे तो समझ जाएंगे। फिलहाल यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करना है तो हमें देखेंगे इसी फिगर को सिंपल में करके यहाँ बनाया गया है। तो यहाँ देखेंगे एक बल टी काम कर रहा है, ठीक है, और दूसरा बल उसका भार डब्लू नीचे की तरफ काम कर रहा है, जो कि इसका वेट यहाँ पर है, जो कि दो किलो न्यूटन बताया गया है। और उसका दाब जो प्रेशर है वो कहाँ काम कर रहा है, वो पी इधर की तरफ काम कर रहा है। तो हमने देखा है तीन बल काम कर रहे हैं। तो हम अपने समझने के लिए यहाँ पे इस तरीके से बना सकते हैं कि कोई पॉइंट है और नीचे की तरफ पॉइंट है और उस वर्टिकली नीचे की तरफ जो है डब्लू भार काम कर रहा है, ठीक है। और यहाँ से एक बल इस डायरेक्शन में पी लग रहा है और इधर एक बल हमारा टी लग रहा है। अब एंगल की बात करें तो अगर हम यहाँ पर 30 डिग्री बता रहे हैं, इसको आगे की तरफ बढ़ा दें तो यहाँ पर कितना डिग्री बन जाएगा, 90 डिग्री, और ये कितना हो जाएगा 60, यानी कि 30 इधर और 30 इधर, ठीक है, ये हो जाएगा। यानी कि हम जब एंगल निकालेंगे तो P और दोनों के अपोजिट एंगल कितना बनेगा, तब ये 60 डिग्री का बनेगा। यहाँ पे जो एंगल बनेगा वो 60 डिग्री का इनके बीच बनेगा, ठीक है। उसके बाद से यहाँ का एंगल निकालें तो यहाँ का निकालेंगे, टोटल यहाँ से यहाँ तक होता है 180, लेकिन यहाँ का हो जाएगा 180 माइनस तीस डिग्री हो जाएगा, ठीक है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक एक सौ अस्सी माइनस तीस डिग्री हो जाएगा, ठीक है।
और यहाँ से यहाँ तक देखें तो ये भी क्या हो जाएगा? 180 माइनस तीस डिग्री का हो जाएगा, ठीक है? और ये हो जाएगा साठ का। तो इस प्रकार से हम क्वेश्चन को अगर सॉल्व करें तो पहले टी लेते हैं, टी को हम लोग लेकर सॉल्व करते हैं अगर तो टी का अपोजिट क्या है? एक सौ अस्सी माइनस तीस डिग्री। तो यहाँ लिखेंगे टी बाई साइन एक सौ अस्सी माइनस तीस डिग्री, ठीक है? इक्वल टू पी पी लेते हैं, पी के अपोजिट क्या है? सिक्सटी डिग्री, तो लिखेंगे साइन सिक्सटी डिग्री, ठीक है? और डब्लू लेते हैं जो कि कितना है? दो किलो न्यूटन बाई अपोजिट क्या है? साइन एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक है? एक सौ, एक सेकंड, साइन एक सौ अस्सी डिग्री लिखना है यहाँ पे, एक सौ अस्सी थर्टी, ठीक है। अब क्या है, अब देखिए इसको सिंपली कर लेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे तो साइन थर्टी डिग्री हो जाएगा equal to P sine sixty degree हो जाएगा equal to two kilo newton by sine thirty degree हो जाएगा। और टी इज इक्वल टू लिखेंगे, ठीक है, तो टी इज इक्वल टू लिखेंगे तो हो जाएगा टू किलो न्यूटन, तो ये साइन जा करके साइन थर्टी उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा into sine thirty degree by sine thirty degree, ये दोनों कट जाएगा तो हो जाएगा T is equal to two kilo newton, ठीक है। टी में भी क्या लगेगा, दो किलो न्यूटन का बल ही लगेगा, ठीक है। और पी is equal to देखेंगे तो P is equal to two kilo newton, ठीक है, साइन सिक्सटी है सिक्सटी मल्टीप्लाई हो जाएगा sine sixty degree by sine thirty degree. इसको जब कैलकुलेटर से सॉल्व करेंगे तो पी की वैल्यू आएगी two under root three kilo newton, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो two into zero point seven three two इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो दूसरी वैल्यू भी निकल के आ जाएगी, आप उसको भी आंसर में लिख सकते हैं, ठीक है। देखिए दो किलो न्यूटन जो टी की वैल्यू आई है और पिछले वाले क्वेश्चन में देखें जो तनाव होता है वही तनाव यहाँ भी लग रहा होता है, इसके वजह से क्या हुआ टी की वैल्यू दो किलो न्यूटन ही आई है, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे आगे के कुछ क्वेश्चन, ओके। आज के लिए बस इतना ही। अगर समझने में कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करके पूछिए, अगर एक बार में समझ नहीं आता है तो वीडियो, वीडियो को दो से तीन बार देखिए और क्वेश्चन को दो से तीन बार सॉल्व करिए तो आपको कंसेप्ट हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you. उसका सोल्यूशन आज हम लोग देखेंगे question number seven eight nine, ठीक है। अगर आपने पिछले की वीडियो नहीं देखी है, पिछले क्वेश्चन का सोल्यूशन नहीं किया है तो आप डिस्क्रिप्शन खोलिए, डिस्क्रिप्शन में सारे ही वीडियो के लिंक आपको मिल जाएंगे।
जहाँ से जा करके आप पिछले क्लास को कंप्लीट कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। आज हम देखेंगे अप्लाइड मैकेनिक्स के सेकेंड चैप्टर का क्वेश्चन नंबर सेवन। क्वेश्चन लामी प्रमेय पे बेस है, हम लोग इसे सॉल्व कर रहे हैं क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो आइए देखते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया है, एक पतंग जिसका भार W है हवा में उड़ रही है, इसकी डोर ऊर्ध्वाधर से थीटा के कोण पर है और हवा का परिणामी दाब ऊर्ध्वाधर से फाई कोण बनाता है। यदि theta is equal to forty five degree और phi is equal to thirty degree हो तो डोरी में तनाव, पतंग पर हवा का दाब ज्ञात कीजिए। ये रहा हमारा क्वेश्चन। और क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर एक फिगर भी बनाया गया है। देखिए यहाँ पर एक पॉइंट ले लिया गया है, ठीक है। पतंग कैसे उड़ती है? पतंग उड़ती है इस तरीके से, ठीक है। अरे पतंग का भार कहाँ होगा? पतंग का जो भार होगा नीचे की तरफ काम करेगा। मान लेते हैं सेंटर पॉइंट है तो यहाँ से भार नीचे की तरफ काम कर रहा है। और पतंग पर जो दबाव बल लगेगा वो किधर लगेगा? ऊपर की तरफ, पी इधर है, ठीक है। और जो डोरी में तनाव, जो आप डोरी हाथ में पकड़ रहे हैं उसमें क्या लगेगा? उसमें लगेगा तनाव टी लगेगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम देख रहे हैं इसमें तीन बल लग रहे हैं, पी, टी और डब्लू, ठीक है। जो एंगल दिया गया है यहाँ पर दिया गया है 45 डिग्री, और ये अगर इसे वर्टिकली बढ़ा दिया जाए, क्योंकि हम जानते हैं भार जो लगता है वर्टिकली नीचे की तरफ लगता है, तो यहाँ पे जो एंगल बन रहा है वो कितना बन रहा है? वो 30 डिग्री बन रहा है, 30 डिग्री का कोण बना रहा है, ठीक है। लामी प्रमेय से सॉल्व करने के लिए हमें क्या होना चाहिए? हमें तीनों बल पता होना चाहिए और हमें एंगल पता होना चाहिए, ठीक है। तो हमें क्या पता है, यहाँ पे तीनों बल पता चल गया है और एंगल हम लोग निकाल लेंगे, ठीक है। क्योंकि W का मान उसका भार पता नहीं है तो इसका आंसर जो है W के फॉर्म में ही आएगा, ठीक है। अब देखिए अगर हम P को बल लेते हैं, जैसे कि हम लोग जानते हैं कि जो लॉमिस थ्योरी में होता है वो क्या, क्या फार्मूला होता है? P by sine alpha equal to Q by sine beta equal to R by sine gamma. ये फार्मूला हम लोग यूज करते हैं लॉमिस थ्योरम में, ठीक है। इसी पे बेस हम लोग सॉल्व करेंगे। अगर P हम लोग लेंगे तो बाकी दो बलों के बीच का हमको एंगल लेना होगा, ठीक है। तो P और बाकी दो बलों के बीच का एंगल कितना है? 45। तो हम यहाँ लिख सकते हैं P by sine 45 degree equal to, इसके बाद अगर हम T लेते हैं तो T by दोनों बलों के बीच का एंगल, अब इसके बीच का एंगल हमको निकालना है। हम जानते हैं कि एक रेखा पर 180 डिग्री का कोण बनता है, उसमें से 30 माइनस कर देंगे तो क्या हो जाएगा? 180 माइनस 30 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ लिख सकते हैं साइन 180 डिग्री माइनस 30 डिग्री, ठीक है, इक्वल टू अब क्या लेंगे? डब्लू डब्लू बाई एक सेकंड एक सेकंड, यहाँ पे कुछ थोड़ा सा इरेज करते हैं, ठीक है। हम्म इसको थोड़ा सा यहाँ से ज़्यादा बनाते हैं, ठीक। अब क्या लेंगे हम लोग? डब्लू तो डब्लू बाई बाकी दो बलों के बीच का कोण मतलब कि पी और क्यू के बीच का कोण। तो हम देखेंगे पी और क्यू के बीच का कोण कितना है, पी और क्यू के बीच का कोण, ठीक है। तो ये 180 लग रहा है लेकिन 180 है नहीं, क्योंकि यहाँ पर जब देखेंगे तो 180 होने के लिए यहाँ से यहाँ तक का कोण होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। हम लोग क्या करें, कैसे निकालेंगे इसको? देखिए 180 होने के लिए क्या होना चाहिए था, यहाँ पे यहाँ से यहाँ तक के लिए सीधा होना चाहिए था। देखिए इसका एंगल कैसे निकलेगा डब्लू के लिए। डब्लू के लिए हम लोग क्या करेंगे, 180 माइनस पैंतालीस डिग्री, ठीक है, 180 माइनस पैंतालीस डिग्री कर लेंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये सीधी रेखा है, इसमें यहाँ से लेना है, ठीक है। तो हम लोग एक सौ अस्सी माइनस पैंतालीस करेंगे तो हमारा एंगल निकलेगा, इसके बीच का एंगल निकलेगा, ठीक है। और उसके बाद क्या करेंगे, तीस जोड़ लेंगे, प्लस इसी में तीस जोड़ लेंगे तो ये हमारा हो जाएगा, ठीक है। देखिए फिर से देख लीजिए, यहाँ पर समझ लीजिए एक बार, समझना जरूरी है। देखिए यहाँ से यहाँ तक जो एंगल बनेगा वो बनेगा 180 का, तो उसमें 45 घटा देते हैं तो ये कम हो जाएगा। तो हमने लिखा है एक सौ अस्सी माइनस पैंतालीस, अब प्लस तीस कर लेते हैं तो हमारा पूरा यहाँ से यहाँ तक का एंगल निकल आएगा। तो हमने प्लस तीस कर लिया, तो इसको लिख सकते हैं साइन, बड़ा ब्रैकेट यूज करेंगे, फिर छोटा ब्रैकेट, छोटा ब्रैकेट लिखेंगे एक सौ अस्सी माइनस फोर्टी फाइव, छोटा ब्रैकेट क्लोज, फिर प्लस में थर्टी प्लस थर्टी, फिर बड़ा ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। तो ये हो गया हमारा फार्मूले पर ये रख दिया गया। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं P को, P sine forty को साइन फोर्टी लिख लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे 180 के साथ है तो क्या हो जाएगा, साइन का साइन ही रहेगा, साइन थर्टी डिग्री लिखा जाएगा। क्या लिखा जाएगा, sine thirty degree is equal to W by W by क्या आ जाएगा, देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा फोर्टी फाइव, इन दोनों को इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा साइन फिफ्टीन डिग्री, ठीक है। साइन फिफ्टीन डिग्री ये हम लोगों ने पढ़ रखा है क्लास टेंथ में ही, ठीक है, किस तरीके से सॉल्व किया जाता है। अगर इसको सॉल्व करने में आपको प्रॉब्लम हो, देखिए क्या क्या केस है, देखिए कॉस नाइन्टी प्लस थीटा का केस देख लीजिए, कॉस एट्टी प्लस थीटा का देख लीजिए, साइन का जरूर देख लीजिए, साइन का यूज होगा, साइन 90 प्लस थीटा और साइन 180 प्लस थीटा का और साइन 180 माइनस थीटा का, ठीक है, और साइन 90 प्लस थीटा का, ये सारा का सारा केस आपको ट्रिग्नोमेट्री से पता होना चाहिए। अगर नहीं पता है तो कैलकुलेटर का यूज़ करिए तो आपको ये सोल्यूशन इसका मिल जाएगा। अब देखिए, अब हम लोग को एक एक का सोल्यूशन निकालना है, तो हम लोग क्या करेंगे, पहले P के इक्वल इसको ले लेंगे W के साथ और फिर T के इक्वल इसको W के साथ कर लेंगे, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, P के इक्वल कर लेते हैं। नेक्स्ट पेज पे देखिए, अब हम लिख सकते हैं P के इक्वल जब करेंगे तो हम लिख सकते हैं, देखिए P के इक्वल जब हम इसको लिखेंगे तो ये साइन 45 W के बगल में आके लिखा जाएगा, ठीक है, इस तरीके से। P equal to लिख सकते हैं W sine 45 degree by sine 15 degree equal to लिख सकते हैं W into इसकी वैल्यू आएगी zero point seven zero seven one, ठीक है। इसके बाद से नीचे लिखेंगे क्या, इसको सॉल्व करेंगे तो zero point two five eight eight. ये सब करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। आप दोनों को सीधे कैलकुलेटर में रख देंगे इस तरीके के sine forty five by sine fifteen, तो सीधे वैल्यू निकल के आएगी। जो वैल्यू निकल के आएगी उसको मल्टीपल डब्ल्यू के मल्टीपल में लिख देना one point sorry two point seven three, ठीक है। इसको लिख सकते हैं two point seven three W, ठीक है। इसको लिखेंगे इस तरीके से P is equal to two point seven three W, W के फॉर्म में ये इसका P का वैल्यू आ गया। इसी प्रकार से T का भी कर लेंगे, ठीक है। T के लिए क्या लिखेंगे, W sine thirty degree by sine fifteen degree और सीधे इसका आंसर क्या आ जाएगा, one point nine three W, यानी T is equal to one point nine three W, ये T का आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन इजी है, आपको कैलकुलेटर भी यूज करना है तो आप इसे इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number eight. Question number eight में क्या पूछा गया है ये लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट में पूछा गया है, देखिए एक इमेज दिया गया है जो कि देखने में थोड़ा सा टफ लग रहा है, लेकिन इसको हम स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करेंगे तो एक क्वेश्चन हो जाएगा। इमेज को देख के घबराने की आवश्यकता नहीं है कि क्वेश्चन हमसे नहीं होगा, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बस क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, ठीक है। जबकि बड़ा क्वेश्चन, जबकि बड़ा इमेज होता है तो क्वेश्चन और ही इजी होता है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया है, क्वेश्चन में कहा गया एक डोरी A B C D E चित्र के अनुसार लगी है, ठीक है। इसके बिंदु बी पर भार डब्ल्यू वन, ठीक है, बिंदु बी पर जो है भार डब्ल्यू वन और सी पर डब्ल्यू टू लटका है, ठीक है, सी पे डब्ल्यू टू लटका है।
डी पर एक चिकनी घिरनी से होकर डोरी सी ई तक जाती है, ठीक है? डोरी सी ई तक जाती है, ठीक है? सी और ई पर जाती है, ऐसे सी से होकर के ई तक जाती है, ठीक है? तथा ई पर भार एक हज़ार न्यूटन का लगा है, जब ई पर जो भार लगा है वो एक हज़ार न्यूटन का लगा है, ठीक है? डोरी के भागों ए बी बी सी और सी डी तथा डी ई में तनाव बल ज्ञात करिए तो डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू का मान ज्ञात कीजिए और एंगल दिया है ए बी सी एक सौ पचास डिग्री और बी सी डी एक सौ बीस डिग्री दिया गया है। देखिए, अब क्वेश्चन पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, हम लोग इमेज को देख के ही इसको सॉल्व कर लेंगे। देखिए, क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि कोई भार है जो कि लटकाया गया है यहाँ से, ठीक है, जो कि है एक हज़ार न्यूटन का, और दूसरा डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू है, ठीक है, बाकी तनाव ज्ञात करना है। जैसे कि यहाँ से बात करें घिरनी से होकर लटकाया गया है, ठीक है, तो यहाँ पर इस वाले जो डोरी में जो तनाव लग रहा है वो टी थ्री है, ठीक है, और यहाँ पर जो तनाव लग रहा है टी टू है, और यही तनाव यहाँ पर भी होगा टी टू, क्योंकि डोरी क्या है, एक ही है। उसके बाद से यहाँ से यहाँ तक जो तनाव लग रहा है वो टी वन लग रहा है, और यहाँ पर डब्ल्यू वन काम कर रहा है, यहाँ पर डब्ल्यू टू काम कर रहा है, ठीक डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू काम कर रहा है। अब इस चीज़ को हमें सॉल्व करना है। सॉल्व करने के लिए हम करेंगे क्या, इस चीज़ को दो भागों में डिवाइड कर लेंगे, ठीक है। और सबसे पहले हम इस वाले पार्ट को सॉल्व करेंगे, क्यों? क्योंकि हमें यहाँ पे एक चीज़ मालूम है, वो क्या है, एक हज़ार न्यूटन, ठीक है। तो अगर हमें एक चीज़ मालूम है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ से कुछ वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे सी से डी से होते हुए जो ये भार लटका है ई पे, इसमें जो एक हज़ार एक हज़ार न्यूटन जो बल लग रहा है वो टी थ्री तनाव ही होगा, ठीक है, क्योंकि ये इतना भार किस पे लगेगा, इस वाले डोरी में लगेगा, यानी कि टी थ्री का वैल्यू कितना हो जाएगा, एक हज़ार न्यूटन हो जाएगा सीधे सीधे, ठीक है, क्योंकि एक हज़ार न्यूटन किस डोरी पर लटका हुआ है, तो इसी डोरी पर लटका हुआ है जो कि टी थ्री है, तो ये डोरी में तनाव कितना हो जाएगा, एक हज़ार न्यूटन हो जाएगा, ठीक है। अब इतने पोर्शन को हम लोग बाहर बना लेते हैं समझने के लिए। तो यहाँ पॉइंट सी है, पॉइंट सी से इधर की तरफ बल लग रहा है, क्या लग रहा है, टी थ्री लग रहा है, ठीक है। एक नीचे की तरफ बल लग रहा है जो कि क्या है, डब्ल्यू टू है, ठीक है, और इस डायरेक्शन में एक बल लग रहा है, क्या है ये, टी टू है, ठीक है। तो टी थ्री हम लोग जान गए कि एक हज़ार न्यूटन है, डब्ल्यू टू और टी टू हमको नहीं पता है, ठीक है, लेकिन इतना पता है कि यहाँ पर जो एंगल है वो 90 डिग्री है, ठीक है, और यहाँ पर जो एंगल है वो कितना है, 120 डिग्री है, ठीक है।
तो यहाँ पे हम लोग क्या, इसका एंगल हम निकाल सकते हैं, कितना होगा वो, क्योंकि हम लोग जानते हैं एक सर्किल पर कितना डिग्री कोण बनता है 360 का बनता है। 360 में 120 तो मालूम चल गया हमको 90 भी मालूम चल गया, ठीक है? दोनों को घटाएँगे, ठीक है? तो कितना बचेगा यहाँ पे? पहले इन दोनों को ऐड कर लीजिए, ठीक है? तो हो जाएगा 210 ठीक है? 360 में से माइनस करेंगे, ज़ीरो फाइव वन, एक सौ पचास डिग्री यहाँ पे आपका आ जाएगा इसकी वैल्यू। तो यहाँ की मदद से हम क्या कर सकते हैं, अब हम यहाँ पे लामिस थ्योरम को अप्लाई करके हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो T2 और W2 का वैल्यू हम यहाँ से निकाल सकते हैं। तो यही काम हम लोग करेंगे, ठीक है। एक सेकंड, यहाँ से कुछ इरेज कर लेते हैं। देखिए यहीं पे किनारे थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। यहाँ आप क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग वैल्यू लेते हैं टी थ्री का, टी थ्री बाद में क्योंकि हमको पता है, ठीक है। टी टू लेते हैं, टी टू जब लेंगे देखिए तो टी टू के टी टू ये हो गया, बाकी दो बल टी थ्री और डब्ल्यू टू दोनों के बीच का एंगल कितना है 150। तो यहाँ लिखेंगे साइन 150 डिग्री इक्वल टू, अब लेते हैं डब्ल्यू टू, ठीक है। डब्ल्यू टू के अलावा जो बल है उनके बीच का एंगल 120 डिग्री, तो यहाँ लिखेंगे साइन 120 डिग्री इक्वल टू, ठीक है। और यहाँ पे कितना है टी थ्री, टी थ्री बाकी दोनों बल का एंगल साइन 90 डिग्री, ठीक है। अब इसको हम क्या कर सकते हैं, टी टू के इक्वल कर सकते हैं। इसको टी टू के इक्वल करेंगे, लिखेंगे T two equal to T three, और ये साइन कहाँ चलेगा, उसके बगल में मल्टीप्लाई जाएगा साइन 150 बटे साइन 90 डिग्री, ठीक है। साइन 90 डिग्री का वन होता है, तो चाहे तो ना भी लिखें काम चल जाएगा। तो डायरेक्टली क्या हो जाएगा, इसको इसका वैल्यू वन लिख लेंगे, और टी थ्री की वैल्यू कितना, एक हज़ार, तो एक हज़ार गुणे साइन एक सौ पचास, ठीक है। साइन एक सौ पचास की वैल्यू जब हम निकालेंगे तो वन बाई टू आएगा, ठीक है। तो हम डायरेक्टली वन बाई टू आएगा तो कितना हो जाएगा, ये पाँच सौ हो जाएगा, ठीक है, पाँच सौ न्यूटन। तो यानी टी टू की जो वैल्यू आ रही है कितनी आ रही है, फाइव हंड्रेड न्यूटन हो जाएगा, फाइव हंड्रेड न्यूटन। इस चीज़ को आप कैलकुलेटर में रख के सॉल्व कर लेंगे तो इतना ही आएगा। तो यहाँ से क्या निकल गया, टी टू की वैल्यू निकल करके आ गई फाइव हंड्रेड न्यूटन। अब क्या रह गया, डब्ल्यू टू। डब्ल्यू टू किस तरीके से निकालेंगे, देखिए डब्ल्यू टू निकालने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर हम डायरेक्ट एक हज़ार लिख लेते हैं टी थ्री जहाँ पे, और यहाँ पे इसके नीचे क्या था? साइन वन ट्वेंटी तो यहाँ लिखेंगे sine one twenty degree by sine ninety degree, और नाइन्टी डिग्री कोई वन है, ठीक है? तो यहाँ पे डायरेक्ट जब हम यूज़ करेंगे sine sorry one thousand into sine one twenty, इसको जब सॉल्व करेंगे कैलकुलेटर से आएगा eight point six six point zero two five newton. ये क्या आ जाएगा? डब्लू टू आ जाएगा, ठीक है? इस प्रकार से हम लोगों ने टी वन और T two T one sorry T T three हमको पता था और टी टू भी निकाल लिया और डब्ल्यू टू भी निकाल लिया। तो हम लोगों ने देखा है कि टी टू की वैल्यू कितने आई थी? फाइव हंड्रेड न्यूटन आया था, ठीक है? तो अब इसकी बात करते हैं। आधे पार्ट को हम लोगों ने सॉल्व कर लिया, ठीक है? तो यहाँ पर जो टी टू है इसकी वैल्यू हमको मालूम चल गई और टी वन और डब्ल्यू वन निकालना है अब, ठीक है? तो यहाँ इसको इस फिगर को देखा जाए इस तरीके से तो यहाँ पर लग रहा है यहाँ पर टी टू इस वाले पार्ट को सॉल्व करने के लिए नीचे बल लग रहा है डब्ल्यू वन और इधर जो बल लग रहा है वो क्या लग रहा है? टी वन, ठीक है? तो यहाँ पर हम वैल्यू निकालेंगे टी वन और डब्ल्यू वन का, क्योंकि टी टू तो मालूम तो गया फाइव हंड्रेड न्यूटन है, इक्वल टू लिख लेते हैं फाइव हंड्रेड न्यूटन, ठीक है? अब एंगल देखिए, यहाँ के यहाँ तो एंगल कितना है? नाइन्टी डिग्री और यहाँ कितना है? एक सौ पचास, तो यहाँ कितना होगा? एक सौ बीस होगा। अब वही फार्मूला यहाँ लगाएँगे, यहाँ लिखेंगे T one by sine ninety degree, ठीक है, equal to W one by इसके अपोजिट क्या है? साइन एक सौ पचास डिग्री, ठीक है, इक्वल टू टी टू लिखें या फिर पाँच सौ न्यूटन लिखें, दोनों बार बराबर तो पाँच सौ न्यूटन लिखते हैं। जैसे इसके अपोजिट कितना है? साइन एक सौ बीस, साइन एक सौ बीस डिग्री, ठीक है। तो पहले टी वन का मान निकालते हैं, ठीक है। तो टी वन का डायरेक्टली नीचे वन है, साइन नाइन्टी, साइन नाइन्टी का मान वन है, तो वहाँ छोड़ देते हैं, सीधे लिखते हैं क्या five hundred by sine one twenty degree, ठीक है। तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी सॉल्व करने पे? आएगी five seven seven point point three five newton, ठीक है। ये वैल्यू किसकी आ गई? टी वन की वैल्यू ये आ गई। और उसके बाद से डब्ल्यू टू निकालेंगे तो क्या आएगा? आएगा पाँच सौ न्यू पाँच सौ न्यूटन, और ये जो है साइन एक सौ पचास का इधर मल्टीप्लाई जाएगा, साइन एक सौ पचास डिग्री बाई साइन एक सौ बीस डिग्री। इसको जब सॉल्व करेंगे कैलकुलेटर की मदद से तो आएगा two eighty eight point six seven newton, ठीक है। तो ये वैल्यू हो गया डब्ल्यू वन का, सॉरी ये डब्ल्यू वन है, डब्ल्यू वन का वैल्यू हो जाएगा। तो इस प्रकार हम लोगों ने देखा कि क्वेश्चन तो सॉल्व हो गया, थोड़ा सा टाइम आपको एक्स्ट्रा लग सकता है, ठीक है, क्योंकि एक ही का एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए दो बार फार्मूले को यूज करना पड़ रहा है, ठीक है। क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियर होने पर आप क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। कोई दिक्कत आती है तो कमेंट करके पूछिए। हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number nine. Question number nine में क्या कहा गया है? क्वेश्चन में कहा गया चित्र में प्रदर्शित जिब क्रेन की जिब तथा टाई में बलों को ज्ञात करो। यह आपका एक प्रैक्टिकल भी है, ठीक है। एक्सपेरिमेंट जब आप लोग करेंगे कॉलेज में तो उसमें एक एक्सपेरिमेंट भी है, ठीक है, जिब एंड टाई में बलों को ज्ञात करना, ठीक है। तो यहाँ जैसे कि हम देख रहे हैं जिब क्रेन को, ठीक है, तो ये कुछ इस तरीके से होता है, इसे एंगल पर फिट किया जाता है जिब को और यहाँ पे वेट लगाया जाता है, यहाँ पे जंजीर लगा होता है, ठीक है। जब आप एक्सपेरिमेंट करेंगे तो समझ जाएंगे। फिलहाल यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करना है तो हमें देखेंगे इसी फिगर को सिंपल में करके यहाँ बनाया गया है। तो यहाँ देखेंगे एक बल टी काम कर रहा है, ठीक है, और दूसरा बल उसका भार डब्लू नीचे की तरफ काम कर रहा है, जो कि इसका वेट यहाँ पर है, जो कि दो किलो न्यूटन बताया गया है। और उसका दाब जो प्रेशर है वो कहाँ काम कर रहा है, वो पी इधर की तरफ काम कर रहा है। तो हम देखा है तीन बल काम कर रहे हैं। तो हम अपने समझने के लिए यहाँ पे इस तरीके से बना सकते हैं कि कोई पॉइंट है और नीचे की तरफ पॉइंट है और उस वर्टिकली नीचे की तरफ जो है डब्लू भार काम कर रहा है, ठीक है। और यहाँ से एक बल इस डायरेक्शन में पी लग रहा है और इधर एक बल हमारा टी लग रहा है। अब एंगल की बात करें तो अगर हम यहाँ पर 30 डिग्री बता रहे हैं, इसको आगे की तरफ बढ़ा दें तो यहाँ पर कितना डिग्री बन जाएगा, 90 डिग्री, और ये कितना हो जाएगा 60, यानी कि 30 इधर और 30 इधर, ठीक है, ये हो जाएगा। यानी कि हम जब एंगल निकालेंगे तो P और दोनों के अपोजिट एंगल कितना बनेगा, तब ये 60 डिग्री का बनेगा। यहाँ पे जो एंगल बनेगा वो 60 डिग्री का इनके बीच बनेगा, ठीक है। उसके बाद से यहाँ का एंगल निकालें तो यहाँ का निकालेंगे, टोटल यहाँ से यहाँ तक होता है 180, लेकिन यहाँ का हो जाएगा 180 माइनस तीस डिग्री हो जाएगा, ठीक है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक 180 माइनस तीस डिग्री हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक देखें तो ये भी क्या हो जाएगा, 180 माइनस तीस डिग्री का हो जाएगा, ठीक है, और एक हो जाएगा 60 का। तो इस प्रकार से हम क्वेश्चन को अगर सॉल्व करें तो पहले टी लेते हैं, टी को हम लोग लेकर सॉल्व करते हैं अगर, तो टी का अपोजिट क्या है, एक सौ अस्सी माइनस तीस डिग्री। तो यहाँ लिखेंगे T by sine एक सौ अस्सी माइनस तीस डिग्री, ठीक है, इक्वल टू पी पी लेते हैं, पी के अपोजिट क्या है, सिक्सटी डिग्री तो लिखेंगे साइन सिक्सटी डिग्री, ठीक है, और डब्लू लेते हैं जो कि कितना है, दो किलो न्यूटन बाई अपोजिट क्या है, साइन एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक है, एक सौ, एक सेकंड, साइन एक सौ अस्सी डिग्री लिखना है यहाँ पे, एक सौ अस्सी थर्टी, ठीक है। अब क्या है, अब देखिए इसको सिंपली कर लेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे तो साइन थर्टी डिग्री हो जाएगा equal to P sine sixty degree हो जाएगा equal to two kilo newton by sine thirty degree हो जाएगा। और टी इज इक्वल टू लिखेंगे, ठीक है, टी इज इक्वल टू लिखेंगे तो हो जाएगा टू किलो न्यूटन, तो ये साइन जा करके साइन थर्टी उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा into sine thirty degree by sine thirty degree, ये दोनों कट जाएगा तो हो जाएगा T is equal to two kilo newton, ठीक है। टी में भी क्या लगेगा, दो किलो न्यूटन का बल ही लगेगा, ठीक है। और P is equal to देखेंगे तो P is equal to two kilo newton, ठीक है, साइन सिक्सटी है सिक्सटी मल्टीप्लाई हो जाएगा sine sixty degree by sine thirty degree. इसको जब कैलकुलेटर से सॉल्व करेंगे तो P की वैल्यू आएगी two under root three kilo newton, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो two into zero point seven three two इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो दूसरी वैल्यू भी निकल के आ जाएगी, आप उसको भी आंसर में लिख सकते हैं, ठीक है। देखिए दो किलो न्यूटन जो टी की वैल्यू आई है और पिछले वाले क्वेश्चन में देखें जो तनाव होता है वही तनाव यहाँ भी लग रहा होता है, इसके वजह से क्या हुआ, टी की वैल्यू दो किलो न्यूटन ही आई है, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे आगे के कुछ क्वेश्चन, ओके। आज के लिए बस इतना ही। अगर समझने में कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करके पूछिए, अगर एक बार में समझ नहीं आता तो वीडियो वीडियो को दो से तीन बार देखिए और क्वेश्चन को दो से तीन बार सॉल्व करिए तो आपको कंसेप्ट हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू.